नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी लोग का आपके अपने यूटीब चैनल आए अस हिंदी में चलिए भाई लोग आप देखिए आज का हमारा टेस्ट हो गया टेस्ट नंबर आठ ठीक है और यह हमारा होली से पहले का वीडियो है इसके बाद हम सीधे ह ग्लोबल वार्मिंग क्या है ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले प्रभावों को कम करने के लिए किये जाने वाले प्रयासों में भारत का क्या योगदान है इस पे आपको चर्चा करनी है ठीक है ग्लोबल वार्मिंग हो गया आपका वैश्विक तापन हिंदी में से आप क्या समस्ते हैं इस छेत्र में वर्तमान में हुई प्रगति को बताते हुए यह स्पस्ट करें कि यह भारत की मूलभूत समस्याओं को किस प्रकार से दूर कर सकता है वरडन करना ठीक है लास्ट क्वेस्टन तीन तीसरा क्वेस्टन अब देखें यहाँ पर हम लोग अपने कमर कस लीजिए और थोड़ा तेजी से अब काम करना शुरुगात किया जाए अब फ्लो में तो अब हम लोग आई गये हैं दो-दो क्वेस्टन करके तो फ्लो आप बन चुका है तो तीसरा क्वेस्टन क्या है सारोभौमिक बुनियादी आयसे आप क्या समझते हैं य तीन दिन के समय में आप लोग आराम से लिखिए और बाइस को हम अपना नेक्स्ट टेस्ट लेंगे ठीक है तो और देखिए अब क्या है कि अब जैसे होली भी है बीच में तो आपको तीन क्वेस्टन भी लिखना है तो अब ऐसा नहीं कि मतलब आप लोग बस होली खेलते रह गहिए होली तो खहलना बहुत जरूरी है मजमस्ती करना एंग्दम जरूरी है ठीक है और इस आंसर को भी लखना लेकिन तो पहले अपने होस हवास में आंसर को लिख крас Tir यह नहीं कि अब होली है तो सर कुछो भी करके लिखने पेज़ दिया और फिर बोग बुरान बानो ऐसा कुछ नहीं होगा ठीक है आपको इन तीन क्वेश्चन को प्रॉपर तयार करके फिर लिखना है एक तो यह देख लीजिए तीनों टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्लोगी ग्लोबल वार्मिंग और इसमें भारत के लिए क्या प्रयास है वह बहुत इंपॉर्टेंट है आपका नेक्स्ट नेनो टेक्नोलजी और उसके यूज़ेज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे हर हाल में दूसरा यूनिवर्सल बेसिक इंकम तो यह तीनों ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है होट टॉ लेगा तो चलिए अब हम अपने सबसे इंपॉर्टेंट और नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं जो की है प्रिवियस जो टेस्ट हुआ था उसके डिसकॉशन पर तो देखिए इसका टेस्ट 7 था उसका पहला क्वेश्चन क्या था क्या कर्ज माफी और आरक्षण एक राजनी अच्छा एक चीज और आप लोगों से बोलना था कि आप लोग प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए कि मतलब आपको इस सीरीज से कुछ फाइदा हो भी रहा है कि नहीं तो मतलब आपके जो भी राइटिंग स्किल थी उसमें इंप्रूमेंट हुआ है कि नहीं मुझे पू लोग जरूर कमेंट करके बताइए ताकि हमें भी पता चले कि हाँ आप लोगों को लाब हो रहा है हमारा जो प्रयास है वो अपने सफलता की और अगरसर है ठीक है प्लीज जरूर आप लोग कमेंट करके बताइएगा तो देखिए इसमें इसको समझना क्या था सबसे पहली तो ठीक है हम अब इस question को समझते हैं और पहले समझेंगे तभी देखेंगे कि हमको लिखना क्या पड़ेगा तो आपसे अगर पूछ रहा है कि क्या करज माफी अभी जस्ट करज माफी प्याते हैं इसको अभी रोग देते हैं तो क्या करज माफी एक राजनीतिक मुद्दा बनके रह गया है तो आप बोलेंगे येस ठीक है अभी हम आपसे पूछ रहे हैं अगर जो कोई कहा कि हाँ ये एक सिर्फ राजनीतिक मुद्दा बनकर रह गया तो next question बनता है why क्यों ऐसा आपको क्यों लग रहा है न तो आप why का answer दोगे क्योंकि जो उनकी समस्याएं थी कि किसानों की जिसकी किसानों का ही तो कर्ज माफी हो रहा है यहां किसान कर्ज माफी की ही बात की जा रही फार्म लोन वेवर्स का तो क्यों क्यों ऐसा आपको लग रहा है कि ये सिर्फ राजनीतिक मुद्दा बन गया है क्योंकि किसानों की जो समस्याएं हैं वो आज भी उसी तरह बनी हुई है और यह जो मकर्ज माफी हो रहा है उससे उन्हें कोई लाब नहीं हो रहा है तो आप यहां पर क्या बताए किसानों की समस्याओं को ठीक है यह ध्यान रखेगा एक यह प्रॉसेस है समझने का क्वेस्चन को और यही आपका फॉर्मेट तैयार करेगा आंसर क तो ठीक है अगर आपने बोला कि हाँ यह एक राजनितिक मुद्दा है तो आप बताएंगे कि क्योंकि किसानों की समस्याओं जो है वो जियोंकी त्यों बनी हुई है जिस वज़ए से यह एक सिर्फ राजनितिक मुद्दा उन्हें कोई लाब नहीं हो तो हमें क्या बताना इससे बहुत लाब हुआ है जो उनकी कर्ज माफी की वज़े से तो आप वहां पर क्या बताएंगे कर्ज माफी से क्या लाब हुआ है ठीक है बेनिफिट्स जो हुए है बेनिफिट्स जो हुए है वो बताना होगा किसका कर्ज माफी का बेनिफिट्स बताना है और वहां समस किस की बतानी थी किसानों की आप ये दोनों बात समझ गए अब देखिए ये जीयस का अंसर है इसलिए आप किसी एक पक्ष को नहीं लेकर रह सकते हैं कि हाप सीधे आप येस और नो में नहीं जा सकते हैं आपको बैलेंस अंसर ही देना पड़ेगा लेकिन तीसरी बात ध्यान रखना है ये आलोचनात्मक परिक्षण करना था तो आलोचनात्मक परिक्षण का हो गया मतलब पहले आपको इस पे फोकस किस पे होगा आलोचना पे इसका मतलब आपको यह मानना पड़ेगा कहना होगा कि हाँ ये एक राजनीतिक मुद्दा है तो किसानों की समस्य बतानी ठीक है और उसके बाद आप कहेंगे कि हाला कि उसका जो भी मतलब जो मतलब उसकी मंद्शा जो है जो अच्छी जो मंद्शा है उसके बारे बताएंगे फिर वही परीक्षण का मतलब हो गया कि जो कहा जा रहा है कि सिर्फ राजनीतिक मुद्दा है नहीं सिर्फ राजनीतिक म आलोचना ही होगी 30 से 40 परसेंट ही मात्र आपका पॉजिटिव जाएगा यह सब चीजें बेसिकली आप ध्यान रखेंगे तो आपका क्वालिटी अंसर होगा और जो पढ़ने वाला होगा उसको भी आसानी से समझ में आएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन को फॉर्मेट किय प्राप्त करने के लिए यह क्वेश्चन ठीक है वरतमान में प्रस्तावीत नागरिक्ता संसोधन नियम 2016 तो देखें यहां पर आपके समझ में किस तरह की की बात नागरिक्ता को लेकर कही गई है वह और चुकि प्राप्त करने के प्रावधान की बात कर रहा है तो आपको नागरिक्ता अधिनियम की बात करने होगी 1955 की तो उसमें क्या क्या तरीके हैं वो सब बताना है और उसके बाद जो संसोधन अधिनियम 2016 है इसका आलोचना आत्मक परिक्षन यहां पर भी है तो आलोचना आपको करनी होगी कि यह जो संसोधन अधिनियम है उसके क्या नुकस से हमें इस question को समझना था और answer को frame करना था और तीसरी एक चीज और आपको ध्यान मतलब बता दें बहुत लोग परिशान है मतलब इस तरीके से कि लोग message करते हैं WhatsApp पे sir को message करते हैं इस नंबर पे आप प्लीज चीज़े ध्यान रखिए परिशान मतलब सर भी परिशान हो जाते हैं आप लोगों की बहुत ज्यादा query आ जाती है तो आई हम देख लेते हैं जो अपने best answers है उनको ठीक है और एक चीज़ और आपको बता दे वो भी उसके लिए भी लोग बहुत ज्यादा परिशान है message करते रहते हैं कि सर जो model answer है वो नहीं मिल रहा है सर material कैसे मिलेगा कैसे आप देंगे तो देखिए मारबार आप लोग को बताया गया कि 15 अप्रेल तक का आप इंतसार कीजिए ठीक है 15 अप्रेल को आपको सारा material जो है जितने के answer बहुत लोगों के बहुत ही अच्छे होते हैं तो जो question important होंगे उनके हम दो answer उस PDF में डाल देंगे और लगबख सभी question के answer जो अच्छे answers हैं उनका एक साथ compile करके आपको 15 अप्रेल को provide कर दिया जाएगा इस तरीके से मतलब वो आपके लिए समलिए रामबार material होने वाला है तो आप उसके महत्ता को आप खुद भी समझ सकते हैं कि आपको सारा अच्छा content के साथ पूरे important questions का material मिल जाएगा तो और जबकि लोग जो भी test series कराते उसमें तो पहली बात तो model answer देते ही नहीं है और model answer देते भी हैं तो वो लिखे हुए answer नहीं होता है actual में वो लिखे answer नहीं होते है copy paste cut copy होता है उसका कोई महत्त नहीं वो सीधर topic को describe की होते है actual में question को कैसे लिखा जाना चाहिए था ये तो उसमें उस answer में होता नहीं है तो खर वो सब अलग चीज़े हैं ये हमारे लिए ब जैनती जी का answer है इनके writing तो खेर बहुत ही अच्छी है मतलब मुझे तो writing बहुत अच्छी लगी और इनका answer भी बहुत बढ़िया है और दूसरी चीज़ की इनके जो sentence formation है वो भी बहुत अच्छा है quality है उसमें और innovation भी है इनके answer में और language पे तो पकड़ भी बहुत अच्छ अब देखी ये start इन्होंने introduction से किया है एक खुद से बनाई हुई case study से और उसमें इन्होंने ये दिखाने की कोशिस की है कि मतलब जैसे आज क्या है vote bank की जो politics है कि किसी भी जो मतलब सीमान छेत्र के लोग है जो गरीब है उन लोगों को किस परकार से एक जो तातकालिक देया है कि उनको तुरंट कोई पैसा दिया कोई कुछ लाब तुरंट प्रदान कर रहा है तो वो उनको लगता है कि हाँ हाँ चलो मुझे फाइदा हुआ और वो benefit उसको मिल गया जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए है उनको permanent solution की तरफ ध्यान दिया जाए जो permanent solution अगर provide कर रहा ह वो to से देना चाहिए ऐसा इन्होंने अपने introduction वगरा में लिखा है तो ठीक है उसके बाद देखिए सबसे important चीज हम मैं जो आपको बताना चाहरा था कि देखिए पहले इन्होंने क्या बताया कि जो loan maafी है loan maaf किये जा रहा है कर्ज maaf किये जा रहा है उसके क्या benefits है मतलब उससे फाइदा हो रहा है ठीक है लेकिन अब जो main part क्या है drawbacks की उससे क्या नुकसान हो रहा है ठीक है नुकसान भी बता दिया गया और जो main था कि हमें किसानों की समस्या को बताना पड़ेगा क्योंकि वो समस्या खतम नहीं हो रही है इस वजह से यह एक political मुद्दा बन जा है अब यहां पर आपको लग सकता है कि मतलब किसानों की समस्या बताने की क्या जरूरत है क्यों नहीं हम यहीं सिर्फ बताते है जादतर लोगों ने क्या किया है कि जो कर्ज माफी है उसके क्या benefit है कर्ज माफी क्या negative है कर्ज माफी का negative बताने की कोई जरूरत नहीं थी आपका जस्टेस ये बल है कि हाँ ठीक है इसके लिए इतना ही स्पेस देना जरूरी था क्योंकि आपको वो connect करना पड़ेगा कि समस्य जोंकी त्यों है इसलिए इससे कोई फायदा नहीं हो रहा है और यह राजनीतिक मुद्दा बन कर रहे गया ठीक है इन्होंने एक सेपरेट तरीके से लिख दिया है वो भी ठीक है लेकिन इसको आपको connect करना पड़ेगा ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं सेम उसी तरह से इन प्रोसेस लिया है रिजर्वेशन वाले मुद्दे पर यह हम उसको आपको सिर्फ करजमाफी पर समझाए प्रोसेस सेम है उस पर भी तेखे सेम वह इन्होंने भी किया है रिजर्वेशन सिस्टम पर पहले एडवांटेज बताया कि वो किस प्रकार किस उद्देश के लिए आया था और उसके बाद उसके नुकसान बताया गया कि उसके आने की वज़े से भी कितने नुकसान हुए है और उससे कोई फाइदा नहीं हुआ है और जो सरकार कर रही है वो सिर्फ वोट बैंक के लिए कर रही है और देखिए यहाँ पे आपका यह court के judgments को भी use किया गया है तो इस परकार से यह मतलब एक balanced और काफी contentful बहतर answer है ठीक है conclusion भी इनका वो काफी अच्छा था तो इस परकार से आप देख सकते हैं यह answer जैनती जी का मेरी समझ से काफी अच्छा मतलब एक दम साटीक answer मैं कह सकता हूँ यह ठीक हम next question देख लेते हैं यह देखिए फरहाद आलम जी का answer है citizenship वाले question पे तो यहाँ पर पहले introduction simple से एक दम straight forward आपका introduction उसके बाद आजाते हैं कि किस परकार से constitution में दिया हुआ है आर्टिकल में ठीक है 5 से 11 में उसके बाद बता दिया गया कि citizenship act 1955 में प्रावधान किये हुए हैं और सम्विधान में यह शक्ति संसत को दी गई है ठीक है तो इन्होंने आप किस प्रकार से आप citizenship acquire कर सकते हैं वह चीज़ इन्होंने बताया ठीक है फिर उसके बाद देखिए citizenship by descent आप ले सकते है registration से फिर आपका फिर उसके बाद आपका acquiring the territory है यह सब जैसे भी है आपका आपका उस तर न्यूटरलाइजेशन है मतलब यह सारी जिस भी प्रावधान के माद्य हम से किया जा सकता है वह सारी चीज़ें यहां पर उन्होंने लिख दिया है ठीक है उसके सीधे आपका जो 2016 का amendment bill है उस पर यह straightforward question था इसमें कुछ खास था नहीं लेकिन लिखने के तरीके पर depend करता है कई बार तो अब वो देखे इन्होंने उसके प्रावधान को बताया कि सरकार ने क्या प्रावधान उस bill में रखा था ठीक है उसकी highlights को फिर उससे क्या issues थे और challenges क को दिखाये गया कि यह एक तरीके से violation of the right of equality है ठीक है उसके बाद बोलने है कि जो basic structure है secularism का इंडिया का उसके खिलाफ है violation of Assam Accord जो है उसका violate कर रहा है NRC का जो है उससे conflict हो रहा है तो मतलब इस परकार से जो points है का आपका आलोचना वाले उन पे focus ज्यादा करना था जैसा क कि दोने किया भी है फिर last में यहां पे इन्होंने conclude किया कि necessary steps को मतलब और cultural integrity को मतलब आपको उस पर ध्यान देते हुए किसी को परभावित ना करते हुए इन सब चीजों को इस तरव इस पर आमेंड किया जाना चाहिए मतलब बैलेंस है यह भी answer ठीक है अम next देख लेते हैं हिंदी में भी अपने answers हिंदी में देखिए हम आपको answer दिखाते हैं इस बार दर्शन कुमार जी का है और इससे आपको positive और negative दोनों तरीके से सीखने को मिलेगा ठीक है अब यह देखिए answer इन्होंने लिखा बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही sense में कि भाशा जो है इनक ध्यान रखना है हमें कि एक जीएस का question है हमें निबंध नहीं लिख रहे हैं तो निबंध वाली जो भाशा होती है जो एक flow होता है वो एक अलग तरीका होता है दूसरी चीज इनको यह ध्यान रखने की चीज़ है कि जो इनके शब्द chain हैं शब्द chain काफी मतलब hardliner type के हैं मतलब वो पूरी तरीके से नकारने वाले हैं जो आलोचना है वो काफी मतलब तीवर आलोचना है इसमें तो हमें अपने जीएस के answer को balance रखना चाहिए कभी भी मतलब किसी एक पक्ष की तरफ जुकाओ महसूस नहीं होना देना चाहिए तो यह चीज इस answer में बस कमी थी जब लोग पूरा वीडियो देखेंगे ठीक है किसानों की कर्ज माफी तथा इसमें आपको मजा भी आएगा इनका answer पढ़ने में किसानों की कर्ज माफी तथा आरक्षर राजनीतिक रूप से वह शिगूफा है जिसके छद में इस्तमाल से सत्ता के सिंहासन पर बैठने को किसानों से विरोजगारों की असल समस्या क्या है मतलब यह देखें निबंध का तरीका है हलांकि जीएस में आप यूज कर सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके निदान के उपाय क्या है और सत्ता में लोलुप्ट जो है उन्हें क्या दे रहे हैं क्या कर्ज माफी और आरक इसको इमें बहुत ही बहतर है ठीक है जैसा कि हम लोग अभी इंग्लिश वाले आंसर में देखें फिर उसके बाद बता रहे हैं किसानों के समस्याओं के निदान के उपाय भी बताएं कि क्या उपाय किये जाना चाहिए सिर्फ कर्ज माफी से ही काम नहीं चलेगा यह उपा इसको उन्हों ने कहा कि जले देख लेते हैं आदमी के पास पीने के पानी की व्यास्ता नहीं है एक्स आदमी के पास ठीक है वह अब चुनाओ आने वाला है राजनी दिक दल आएंगे और उनको बसलेरी की पानी के 5 बोतल दे देंगे और एक्स आदमी 5-6 दिन बाद काफी प्रसन और 5-6 दिन काफी प्रसन रहेगा तथा संभो यह भी है कि जो दल अपने पानी के 5 बोतल दिया है उसे वोट भी दे दें लेकिन 6 दिन के बाद X की समस्या पहले जैसे ही बनी रहेगी अब यक्ष प्रसन यह है कि आखिर राजनितिक दल को क्या देना चाहिए था शायद सभी लोग यही कहेंगे कि संस्थागर धाचा यानि चापाकल पानी की स्थाई समस्या का निदान लेकिन दुर्भाग वस सत्ता के लालची लोग इस तरह के पांच बोतल दे रहे हैं विभिन निकाय तथा संस्थान ने भी इसके गंभीर परिडाम को लेकर राजनितिक दलों को चेताया है यह बहुत अच्छा तरीका है इनका अंसर लिखने का ठीक है यहाँ पर जो आरबी आई भी बोला था कि उससे मतलब बाद में समस्यां बात करता है इसमें कहा गया है कि राज यह उसके बारे में पूरा दिया हुआ है ठीक है क्या है अनुछे 16 फिर है इस अनुछे ने प्रदत सक्तियों का इस्तमाल करते हुए इस SCST वर को इतने इतने पर्सेंट का रक्षन दिया गया ये क्या हो रहा है ठीक है फिर उसके बाद कह रहा है तथा इसमें कहा गया है कि राज इस समय समें पर इसका समिख्षा करेगा अब यहां से देखिए दुरभागिवस सत्ता के लालची लोग इस प्रावधान का इस्त प्रकार से सामाने वर्ग को जो आरक्षन प्रदान किया गया है वो कुटिल मानसिक्ता राजनेती से प्रभावित हो सकती है लेकिन उद्देशक गलत नहीं है तो इसलिए इस प्रकार से थोड़ा सा मतलब शब्द का चैन थोड़ा ठीक नहीं है तीसरी चीज हम बार-बार निशकर्श तह शब्द यूज करने की जरूरत नहीं है देखिए हम इसलिए आपको इतने चोटी-चोटी बातों को ले के आपका अनिलाइज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देखिए क्या है न कि सबका अपना-पना एक स्टेज है आंसर राइटिंग का तो जो जिस भी स्टे कोई question समझ रहा है लेकिन content में वीक है तो उसको content में आगे बढ़ाना है किसी के content भी अच्छे question भी सही समझ लेकिन छोटी-छोटी mistakes है तो वह और भी बहतर करेगा अगर इन चारी चीजियों को वह अपने दूर कर लेता है तो ठीक है तो हम यह रहा answer और अभी next question का answer देख लेते हैं आप स्थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है यह राहुल सिंग जी का answer है इसमें हम आपको दिए इनका introduction पार्ट बहुत ही अच्छा था इसलिए इस वाले question का answer इनका दिखा दे रहे इनका देखता है देखना है हमको second question ठीक है पहले question अच्छा सेम वही question है कर्जमाफी वाला तो यह तो हम लोगों ने देख लिया है तो ठीक है हम लोग आज का तो complete करते हैं राहुल सिंगा जी का कि आप लोगों को क्या lab हो रहा है कि नहीं हो रहा है क्या है कैसे है ठीक है आप कोई suggestion देना चाहते हैं वो भी दे सकते हैं मुझ में कोई कमी हो वो भी आप बता सकते हैं बेहिचक क्योंकि हम लोग एक अपना मतलब friend circle अपना यह तो आप बिल्कुल बेहिचक कुछ भी बोल सकते हैं बता सकते हैं ठीक है चलिए आप लोगों को होली हैपी होली अभी से ही क्योंकि अब इस सीरीज में तो फिलहाल अब होली के बाद ही मिलेंगे अन्य वीडियो में भी मिलते रहेंगे लेकिन फिलहाल के लिए आप लोग को पहले से बोल दे रहे हैं कोई छूटना नही चाहिए ठीक है चलिए हैपी हो लिए थेंक यू थेंक यू वेरी मच